दो दिन पूर्ण बंद रहेगा चंपावत टनकपुर हाईवे, नहीं चलेगा कोई भी वाहन। आपको बता दें, चंपावत टनकपुर राजमार्ग के बीच बने स्वाला डेंजर जोन ने सभी के पसीने छुड़ा दिए हैं। नेशनल हाईवे बंद होने के कारण शहरी क्षेत्रों के साथ साथ ग्रामीण क्षेत्रों में भी सन्नाटा पसरा हुआ है। व्यापारियों और लोगों को भारी आर्थिक नुकसान और परेशानियां उठानी पड़ रही हैं। NH के बड़े वाहनों के लिए लगातार बंद रहने से अब इस पूरे इलाके में रोज़मर्रा की ज़रूरी वस्तुओं की किल्लत होने लगी है और लोगों में गुस्सा उभरने लगा है। राष्ट्रीय राजमार्ग के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर आशुतोष कुमार के अनुसार जब तक उक्त जगह से पूरा मलबा हटाकर पक्की जमीन नहीं मिलती है, तब तक यहां सुरक्षित यातायात व्यवस्था बनाना संभव ही नहीं है। इसके लिए दो दिन के लिए नेशनल हाईवे पर सभी प्रकार के वाहनों की आवाजाही पर रोक लगा दी गई है। चंपावत के जिलाधिकारी नवनीत पांडे स्थिति पर बराबर नज़र बनाए रखे हुए हैं और उन्होंने स्थल का निरीक्षण करके हर स्थिति का जायजा लिया है। उनका कहना है कि यात्रियों की सुरक्षा पहली प्राथमिकता है। डीएम चंपावत नवनीत पांडे के आदेशानुसार 24 और 25 सितंबर को सभी हल्के वाहनों का संचालन प्रातः 8 बजे से सायंकाल 4 बजे तक सुखी ढाक डाडा मीनार मोटर मार्ग से तथा भारी वाहनों का संचालन काठगोदाम देवीधुरा लोहाघाट मार्ग से होगा और आदेशों का उल्लंघन करने पर संबंधित के विरुद्ध आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की सुसंगत धाराओं के तहत कार्रवाई की जाएगी। वहीं नेशनल हाईवे लगातार बंद रहने से जनता और व्यापारियों को हो रही दिक्कतों को देखते हुए चंपावत के व्यापारियों के द्वारा डीएम चंपावत नवनीत पांडे तथा लोहाघाट के व्यापारियों के द्वारा केंद्रीय सड़क परिवहन और राज्य मंत्री नितिन गडकरी को ज्ञापन भेजा गया है तथा जल्द से जल्द NH खोलने और सुधार की मांग की गई है। व्यापारियों का कहना है कि नेशनल हाईवे के लगातार बंद रहने से उनका व्यापार बुरी तरह से प्रभावित हो चुका है। गौरतलब है कि यह सड़क देश की सुरक्षा को लेकर भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये सड़क भारत की सीमा को चीन से भी जोड़ती है और इसका उपयोग सेना और सशस्त्र बल के लोग भी करते हैं।
ये किलोमीटर 106 है जो स्वाला गांव के आसपास का क्षेत्र है। यहाँ पे काफ़ी हैवी स्लाइड आया था और 12-13 तारीख की बारिश के बाद यहाँ काफ़ी डैमेजेस हुए थे। और यहाँ की हमारी जो NH की टीम है वो लगातार 24 घंटे काम कर रही है, लेकिन यहाँ पे खतरा भी बहुत ज़्यादा है और जो हमारा जो लूज रॉक है वो बहुत ज़्यादा है। हमने प्रयास किया था पिछले दो दिनों में कि हम लोग लाइट व्हीकल को क्रॉस कराएंगे और उसके बाद हमने कल एफर्ट्स किए थे कि हैवी ट्रैफिक भी जो है वो क्रॉस कराया जाए, लेकिन हैवी ट्रैफिक जैसे ही हमने पार कराने की कोशिश करी वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा सिंकिंग हुई है और वो अनसेफ हो गया है। आज भी हम देख रहे हैं कि NH की टीम सुबह लगभग छः बजे से काम कर रही है और लगभग ग्यारह बारह घंटे के बाद भी हम लोग अभी सक्सेस नहीं आ पाई है। हमें उम्मीद है कि हम लोग मे बी आज शाम या कल सुबह तक लाइट ट्रैफिक के लिए हम लोग इस वहाँ मार्ग को खोल पाएंगे। लेकिन जिस तरह की यहाँ पे परिस्थितियाँ हैं, अगले तीन दिन तक हैवी ट्रैफिक का यहाँ से जो है आवागमन संभव नहीं हो पाएगा। मैं सभी लोगों से अनुरोध है, अपील भी करना चाहूँगा कि जो हैवी ट्रैफिक है वो हम लोग टनकपुर और चंपावत के बीच में तीन दिन तक हम पूर्ण रूप से प्रतिबंधित रखेंगे। और लाइट ट्रैफिक वालों से भी अनुरोध है कि हम पूरा सहयोग करें NH वालों के लिए और जब NH हमें क्लियरेंस दे लाइट ट्रैफिक के लायक तभी वो मूवमेंट करेंगे।
कल चार बजे तक शाम को ये मूवमेंट बाधित रहेगा और चार बजे के बाद ही हम इस पोजीशन में होंगे कि साहब हम लाइट ट्रैफिक कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। और हैवी ट्रैफिक जैसे मैंने पहले कहा कि ये अगले तीन दिन तक पूर्ण रूप से प्रतिबंधित रहेगा।
UPNews9 के लिए चंपावत से लक्ष्मण सिंह बिष्ट की रिपोर्ट।